So hello everyone, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत ही बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो इसी तैयारी को और भी बेस्ट बनाने के लिए मैं आ चुकी हूँ आप लोग के सामने पीडियाट्रिक के 1000 क्वेश्चन की सीरीज़ लेकर। चलिए टाइम को ना वेस्ट करते हुए हम अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चे के लिए प्ले थेरेपी, बच्चे के लिए प्ले थेरेपी की क्या उपयोगिता होती है? तो इसका जो राइट ऑप्शन है, वन सेकेंड, ये नेक्स्ट पेज ओपन हो गया, हम फर्स्ट पेज ओपन करते हैं अपना। तो कल हमने 99 क्वेश्चन तक देखा था, आज बारी है 100 क्वेश्चन की, ठीक है। तो एक प्री टर्म बेबी में सेकेंडरी एटलेक्टेसिस होने की संभावना अधिक रहती है। प्री टर्म बेबी में सेकेंडरी एटलेक्टेसिस होने की संभावना क्यों ज़्यादा रहती है? तो इसका मोस्ट कॉमन मतलब क्या कारण हो सकता है, क्यों ऐसा रहता है, वो पूछ रहा है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा ना, सी हो जाएगा, सरफैक्टेंट की कमी हो जाती है। जब सरफैक्टेंट सॉरी जब सरफैक्टेंट की कमी हो जाती है तब ऐसा प्रीटर्म बेबी में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बच्चे की लंबाई कितनी उम्र पर जन्म की लंबाई की दोगुनी हो जाती है। Most repeated question and most important question. तो बच्चे की लंबाई जो होती है वो चार साल पे क्या होती है कि उसके जन्म की लंबाई की कितनी हो जाती है, दोगुनी हो जाती है। कितनी हो जाती है? दोगुनी। तो देखिए यहाँ लंबाई की बात की गई है, तो लंबाई जो होती है वो चार साल पे होती है और जन्म के समय जो लंबाई की बात करें तो वो पैंतालीस से पचास सेंटीमीटर होती है, ठीक है। पैंतालीस से पचास सेंटीमीटर बच्चे की लंबाई होती है। और अगर वज़न की बात करें तो वो दोगुनी, अगर पूछे वज़न कब दोगुनी होती है तो पाँच माह की आयु में जो शिशु का वज़न होता है वो जन्म का दोगुना हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जन्मजात रोग जिसमें ओसोफेगस का डिस्टल एंड बंद होता है वो क्या कहलाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि एक जन्मजात रोग जिसमें ओसोफेगस का डिस्टल एंड बंद हो जाता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको हम जानते हैं एसोफेगल अल्ट्रेशिया के नाम से। किसके नाम से? एसोफेगल अल्ट्रेशिया के नाम से। इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। किस अवस्था में बच्चे का टीकाकरण नहीं करवाना चाहिए? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अवस्था में बच्चे का टीकाकरण नहीं करवाना चाहिए? जब बच्चा इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी पर हो, जब उसको इम्यूनो सुप्रेसिव थेरेपी दी जाती है तो उस समय बच्चे में क्या नहीं करवाना चाहिए? टीकाकरण, इम्यूनाइजेशन नहीं करवाना चाहिए। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अपगार स्कोर में निम्न में से कौन सा लक्षण का परीक्षण किया जाता है? तो इसमें पूछ रहा है कि किसका लक्षण, किस सिम्टम्स का एग्जामिनेशन अपगार स्कोर में किया जाता है। तो इसमें राइट ऑप्शन हो जाएगा श्वसन दर का, क्योंकि आप लोग जानते ही होंगे अपगार का फुल फॉर्म वही होता है अपीयरेंस, पल्स, ग्रिमेश और एक्टिविटी, रिस्पायरेशन। तो रिस्पायरेशन का किया जाता है, बाकी इसमें जितनी भी चीज़ें हैं सब गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चों में खसरा प्रमुखता किस रूट द्वारा फैलता है? तो बच्चों में जो खसरा होता है ना, वो किस रूट द्वारा फैलता है? तो वो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू जो खसरा होता है वो बच्चों में फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी संक्रामक बीमारी जर्मन मीजल्स के नाम से भी जानी जाती है? तो जर्मन मीजल्स के नाम से जो बीमारी है ना, वो रुबेला को हम जानते हैं किसके नाम से? जर्मन मीजल्स के नाम से। जर्मन मीजल्स के नाम से हम रुबेला को भी जानते हैं। और ये जो है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन इसको बता दूं आपको थोड़ा डिटेल में, 103 नंबर क्वेश्चन कि जैसे कि जब बच्चा इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी ले रहा होता है तो उसकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो ऑलरेडी कम रहती है। तो अगर इस समय टीका करने पर लाइव जो वैक्सीन होती है उसमें जो उपस्थित सूक्ष्म जीव होते हैं उनके संक्रमण से जो बच्चे के अंदर उनके संक्रमण से बीमारियां होने की संभावना ज़्यादा रहती है, इसलिए क्या होता है कि इस टाइम पे इम्यूनाइजेशन नहीं करवाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नवजात शिशु में अपगार स्कोर कब मेजर करना चाहिए? तो देखो, जब बच्चा पैदा होता है ना तो उस टाइम पे क्या किया जाता है कि अपगार स्कोर लिया जाता है और जन्म के एक मिनट बाद और फिर पाँच मिनट बाद। लेकिन इसमें से सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सा माना जाता है? जो पाँच मिनट बाद लिया जाता है वो अपगार स्कोर सबसे बेस्ट माना जाता है। दो बार अपगार स्कोर करना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसव के बाद तीन दिनों तक माँ के स्तनों से निकलने वाले दूध को क्या कहते हैं? तो इस जो दूध को कोलेस्ट्रम के नाम से जाना जाता है और ये इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन और विटामिन्स रहते हैं। तो इसमें इसको बहुत लोग क्या करते हैं कि ये जो मिल्क होता है तीन दिन तक दूध बच्चे को नहीं पिलाते हैं, लेकिन ये तीन दिन का जो दूध रहता है ना ये बच्चे को बहुत ज़्यादा पिलाना चाहिए। मतलब ये बच्चे के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहता है क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता से लड़ने की क्षमता हर एक चीज़ की क्षमता ज़्यादा रहती है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए कि इस मिल्क को फेंकना नहीं चाहिए, ये ब्रेस्ट फीड ज़रूर करवाना चाहिए तीन दिन तक। और सिक्स मंथ तक ब्रेस्ट फीड ही करवाना चाहिए। कितने मंथ तक? सिक्स मंथ तक। उसके अलावा एक बूंद पानी भी बच्चे को नहीं देना चाहिए।
Next question, anti social behaviour जिसमें कोई बच्चा जानबूझकर गैर कानूनी कार्य करता है या इसमें लिप्त रहता है, उसको किस नाम से जानते हैं? तो उसको ना हम किसके नाम से जानते हैं? आप लोग का आंसर बताइए। तो उसको हम ना जुवेनाइल डेलिनक्वेंसी के नाम से जानते हैं, ठीक है। किसके नाम से जानते हैं? जेवेनाइल जेवेनाइल डेलिक्वेंसी के नाम से हम उसको जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीमोफीलिया मुख्यतः किसमें पाया जाता है? तो हीमोफीलिया जो होता है वो सबसे ज़्यादा मेल पर्सन में पाया जाता है। किसके में पाया जाता है? तो ये सबसे ज़्यादा लड़कों में होने वाले जो एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होते हैं ना, तो लड़कियों में इस रोग की वाहक मतलब इस रोग के होने की संभावना नहीं रहती उतना, लेकिन लड़कों में ज़्यादा रहती है। लड़कों में ही ये क्या होते हैं, मुख्यतः ये पाए जाते हैं क्या, हीमोफीलिया। और हीमोफीलिया एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है ये। नेक्स्ट है, गर्भवती महिला में दिए जाने वाले टीटी के दो टीकों के मध्य में समय अंतराल कितना होना चाहिए? तो उनकी मध्य है, इसका डी ऑप्शन सही होगा, एक महीना होगा। जैसे कि कोई भी किसी भी डोज अगर दो डोज के मध्य कितने का, फोर वीक या फिर वन मंथ का गैप होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेंटावैलेंट के दो टीकों के मध्य कितना अंतराल होना चाहिए? तो पेंटावैलेंट के जो टीके हैं उनके मध्य कितना अंतराल होना चाहिए? उनके मध्य भी फोर वीक का अंतराल होना चाहिए। डीपीटी की बूस्टर डोज कब दी जाती है? तो डीपीटी की जो बूस्टर डोज होती है वो sixteen to twenty four month के बीच में दी जाती है। कितने पे दी जाती है? Sixteen to twenty four month के बीच में। सामान्यतः जैसे आठ माह पर भी दे सकते हैं, तो सोलह से चौबीस माह के बीच में दिया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से नवजात मृत्यु का सबसे प्रमुख कारण क्या होता है? तो नवजात में जो मृत्यु होती है उसका सबसे ज़्यादा कॉज होता है सेप्टिसीमिया की वजह से नवजात में सबसे ज़्यादा मृत्यु होती है। एक बच्चे में सर्वप्रथम कौन से प्रारंभिक दांत का उद्भव होता है? तो सबसे पहले आप देखते होंगे कि नीचे के सेंट्रल इंसीजर जो टीथ होती है वो सबसे पहले बच्चों की निकलना स्टार्ट हो जाती है। तो इसका राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। मम्स किस रोगाणु द्वारा जनित बीमारी है? तो मम्स जो होता है वो मैक्सोवायरस पैरोडोटिस की वजह से होने वाली एक बीमारी होती है, ठीक है। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चे के लिए प्ले थेरेपी की क्या उपयोगिता है। बच्चे के लिए प्ले थेरेपी की उपयोगिता यह है कि इससे शारीरिक शरीर का विकास होता है उसकी पहली बात तो, और यह बच्चे के, अ, मानसिक विकास में भी क्या करता है, सहायक होता है। जब बच्चे खेलते हैं तो उनका मानसिक विकास होता है और ग्रोथ होता है, बॉडी का विकास होता है, और इसमें बच्चे क्या करते हैं, डिसीजन, डिसीजन मेकिंग की क्षमता भी उनके अंदर आती है। तो इसके लिए इसका उपयुक्त सभी आंसर सही होगा। कर्व लेग्स या डिफॉर्म्ड पेल्विक्स एवं पिजन चेस्ट आदि सिम्टम्स बच्चे के लिए किस बीमारी को प्रदर्शित करते हैं? तो ये सब जो सिम्टम्स होते हैं ना, वो रिकेट्स में ऐसा होता है, और रिकेट्स जो होता है वो विटामिन डी की कमी से होने वाला एक रोग है। किसकी कमी से? विटामिन डी की कमी से। निम्न में से कौन से संक्रामक बीमारी के लक्षण हैं, जैसे पैरोटिड ग्रंथि में दर्द एवं स्वेलिंग, बुखार, कान में दर्द एवं सिर दर्द, ये सब पता है किसके सिम्टम्स होते हैं? किसके सिम्टम्स होते हैं ये सब? ये सब होते हैं मम्स के सिम्टम्स। किसके? मम्स जब होता है तब ऐसे पैरोटिड जो ग्लैंड्स होती हैं उसमें दर्द होता है और स्वेलिंग होती है और बुखार होता है। आप देखते होंगे बहुत सारे बच्चों को उनका ऐसे फेस रहता है और यहाँ पे वो लोग क्या करते हैं, एक पट्टी लगाए रहते हैं, तो उनको मम्स हुआ रहता है इसलिए ऐसा वो लोग लगाते हैं। किस उम्र में बच्चा, अ, कहाँ गया क्वेश्चन, हाँ 120 वाला क्वेश्चन है कि किस उम्र में बच्चा बिस्लाइवेसल्स जैसे कि मामा, नाना आदि का उच्चारण शुरू कर देता है। तो ये जो है बच्चा किस उम्र में स्टार्ट कर देता है, तो वो बच्चा स्टार्ट करता है, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा 9 महीने पर, मतलब सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इ-, इस उम्र में क्या करता है बच्चा, मामा, नाना आदि का उच्चारण करना स्टार्ट कर देता है। एक नवजात शिशु की स्थिति का पता करने के लिए सबसे उपयुक्त तरीका कौन सा है? तो जब नवजात शिशु का जन्म होता है तो उसके लिए Apgar score is the best. Apgar score से ही हम सब कुछ पता करते हैं, जैसे न्यूरोल-, न्यूरोलॉजिकल, सर्कुलेटरी एवं रिस्पायरेटरी स्टेटस का आकलन करना, इन सब के लिए सबसे अच्छा होता है कि अपगार स्कोर। क्या? अपगार स्कोर। नेक्स्ट है कि चलते हैं आगे, रिसोसिएशन में प्रयोग किए जाने वाले टी ए बी सी का क्या मतलब होता है? तो टी ए बी सी का क्या मतलब होता है? उसका मतलब होता है कि temperature, airway, breathing and circulation, and circulation, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो रिसोसिएशन में जब, अ, टी ए बी सी का मतलब ही होता है temperature, airway, breathing and circulation, तो इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा।
एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन में निम्न में से कौन सा सिम्टम्स पाया जाता है? तो एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन जब होता है तो उसमें एब्डोमिनल डिस्टेंशन भी हो जाता है, म्यूकेनियम इन यूरिन, म्यूकेनियम क्या होता है, यूरिन के थ्रू आता आने लगता है और वोमिटिंग भी होती है, तो इसका हाल सही हो जाएगा। किस उम्र पर बच्चे के दांतों में ब्रश करने लग जाता है, मतलब किस उम्र में बच्चों क्या करते हैं, उनके दांतों में ब्रश कराना स्टार्ट कर देना चाहिए। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा जब बच्चे तीन वर्ष के हो जाएं तो उनके दांतों में क्या करना चाहिए, ब्रश स्टार्ट करवा देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला इम्यूनोग्लोबिन कौन सा होता है? तो सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है वो होता है आईजीजी। कौन सा? आईजीजी। तो आईजीजी सबसे ज़्यादा इम्यूनोग्लोबिन ये पाया जाता है। निम्न में से कौन सा टीका गर्भवती माँ में लगाया जाता है? तो गर्भवती माँ में टीटी का इंजेक्शन लगाया जाता है, इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। एक बच्चे का मलाशय द्वारा तापमान लेने पर थर्मामीटर को कितने अंदर तक इंसर्ट करना चाहिए? तो थर्मामीटर को वन इंच तक इंसर्ट करना चाहिए, इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेंटावैलेंट की थर्ड डोज कब लगाई जाती है? तो पेंटावैलेंट की जो पहली, दूसरी और तीसरी खुराक होती है, जैसे कि फर्स्ट जो डोज जो होती है वो सिक्स वीक पे लगती है और सेकेंड डोज टेन वीक पे लगती है और थर्ड डोज जो होती है वो फोर्टीन वीक पे लगती है। राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। बच्चों में तापमान मापने का सबसे उपयुक्त मार्ग कौन सा है? तो बच्चे जो होते हैं उनमें तापमान मापने का सबसे उपयुक्त जो होता है वो रेक्टम द्वारा होता है। ये क्वेश्चन कल भी आया था और आज भी आ गया। एक प्रीटर्म बेबी में हाइपोथर्मिया होने की संभावना अधिक होती है। एक प्रीटर्म मतलब प्रीटर्म बेबी जो वो होते हैं जो कि जन्म से अपने जैसे कि आ, पहले ही पैदा हो जाते हैं। प्रीटर्म होता है, पोस्ट टर्म होता है। तो थर्टी एट वीक के पहले या थर्टी सेवन वीक के पहले जो बेबी हो जाते हैं उनको हम प्रीटर्म बेबी के नाम से जानते हैं। तो ये क्वेश्चन किधर गया भाई? तो इसमें पूछ रहा है कि हाइपोथर्मिया होने का कारण क्या होता है। तो इसमें जो होता है सरफेस एरिया अधिक होता है उनका, फर्स्ट चीज़ तो ये है, और सेकंड ये है कि शरीर में ब्राउन फैट की कमी होती है, तो इसलिए उनमें क्या होता है हाइपोथर्मिया होने के कॉजेज़ ज़्यादा होते हैं। और शरीर का वजन भी उनका कम होता है, बट इसमें हाइपोथर्मिया का ये कोई सिम्टम्स नहीं है।
एक नवजात शिशु में माउथ एवं नोज के क्या होते हैं, सक्शन हेतु किस साइज का कैथेटर काम लेना चाहिए? जैसे माउथ एवं नोज के सक्शन के लिए पूछ रहा है कि किस साइज के कैथेटर काम में लेना चाहिए, तो इसके लिए क्या होता है कि आठ नंबर के साइज के कैथेटर का यूज़ लेना चाहिए। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। एक्यूट रेनल फेलियर वाले बच्चे की डाइट में क्या होना चाहिए? तो जैसे बच्चे में अगर एक्यूट रेनल फेलियर हो गया है तो उनमें एक्यूट मतलब होता है कि तुरंत अभी हुआ है, तो इसके लिए बच्चों में क्या कर लेना चाहिए, हाई कार्बोहाइड्रेट और हाइड्रेट और लो प्रोटीन उनके लिए काम में लेना चाहिए। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। बच्चे में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी कौन सी है? तो क्वाशियोरकोर बीमारी ऐसी होती है जो कि बच्चे में प्रोटीन की कमी की वजह से होती है। अब हम चलते हैं अपने टेस्ट की तरफ। अपने मन में आप आंसर दीजिए या फिर कमेंट में ही आंसर को सोचिए। एक प्री टर्म बेबी में सेकेंडरी एटलेक्टेसिस होने की संभावना अधिक रहती है क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बच्चे की लंबाई कितनी उम्र पर जन्म की लंबाई की दोगुनी हो जाती है? एक जन्मजात रोग जिसमें ओसोफेगस का डिस्टल एंड बंद हो जाता है क्या कहलाता है? किस अवस्था में बच्चे का टीकाकरण नहीं करवाना चाहिए? अपगार स्कोर में से निम्न में से कौन सा लक्षण का परीक्षण किया जाता है? बच्चे को खसरा का प्रमुखतया किस रोग द्वारा फैलता है? बच्चे में जो खसरा होता है वो किस रोग द्वारा फैलता है? निम्न में से कौन सी बीमारी, कौन सी संक्रामक बीमारी जर्मन मीजल्स के नाम से भी जानी जाती है? एक नवजात शिशु में अपगार स्कोर का कब मेजर करना चाहिए? एक नवजात शिशु में अपगार स्कोर जो होता है वो कब मेजर करना चाहिए? मम्स किस रोगाणु द्वारा जनित रोग है?
एक बच्चे में सर्वप्रथम कौन से प्रारंभिक दांत का उद्भव होता है? जैसे कि जो आपको क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं ना, बाय द वे आपको भूल गए हैं, तो वो आप लोग वीडियो को स्किप करके फिर से देख लीजिए, जिससे वो चीज़ें आपकी तैयार हो जाएं। ठीक है, अरे ठीक है। नेक्स्ट है कि हीमोफीलिया मुख्यतः किस में पाया जाता है? गर्भवती महिला में पाए जाने वाले टीटी के दो टीके के मध्य समय अंतराल कितना होगा? तो देखिए आप लोगों को वीडियो की क्वालिटी और वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताया करिए। और हाँ, एक चीज़ और आप लोग कर दिया करिए कि आप लोग को जैसे कि थ्योरी अगर किसी भी सब्जेक्ट की चाहिए ANM के, और या फिर मतलब कोई भी सब्जेक्ट ANM का हो, मैं फर्स्ट ईयर का हो या सेकेंड ईयर का हो, जिसमें आपको कोई भी डाउट हो, थोड़ा सा भी डाउट हो, तो वो क्वेश्चन या फिर वो, अ, टॉपिक आप लोग कमेंट में कमेंट कर दिया करिए। क्योंकि अगर आप लोग कमेंट करेंगे ना तो मुझे पता चलेगा हाँ आप लोग ये सारी वीडियो देखना चाहते हैं। और ऐसे नहीं तो मेरे पास भी इतना टाइम नहीं रहता है कि मैं सोच सकूँ कि कौन सी वीडियो डालूँ जो आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगी। मुझे तो लग रहा था कि ये वीडियो आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगी, लेकिन हाँ जब पढ़ो ना तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी रहती हैं जो कि समझ में नहीं आती। टीचर से भी क्लासरूम में भी पूछो तो एक दो बार पूछ सकते हो आप, फिर उसके बाद आप लोगों को लगता है कि वो चीज़ें मुझे बार बार भूल जा रही हैं, तो आप लोग वो चीज़ें प्लीज़ बेझिझक कमेंट में बोल दिया करिए, मैं उस पर बिल्कुल अच्छे से डिटेल में वीडियो बना दूँगी। अब ऐसे आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तो फिर मुझे समझ में नहीं आता है कि आप लोग को कौन सी वीडियो दूँ, कौन सी वीडियो आप लोगों को ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो इसलिए आप लोग बेझिझक कमेंट में बोल दिया करिए कौन सी टॉपिक। मैं डेली वीडियो बनाती ही हूँ, तो मैं क्यों ना ऐसी वीडियो बनाऊँ जिससे आप लोगों का कुछ हेल्प हो सके। तो इसलिए मैं बोलती हूँ कि कमेंट में ज़रूर बताया करिए कि कौन सी वीडियो नेक्स्ट टॉपिक पे चाहिए। अब आप लोग नहीं बताते हो तो फिर मुझे लगता है कि फिर चलो अब लाओ, ये भी तो आप लोगों के लिए बेनिफिट की वीडियो रहती है, बट जो आप लोगों को ज़्यादा ज़रूरी हो, जैसे कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में आप लोग पढ़ रहे हो तो आप लोगों के लिए अगर ज़्यादा ज़रूरी है तो उस पर ही मैं वीडियो बना दूँगी। और वैसे भी तो ये वीडियो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉम्पिटिटिव EXAM में यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए चलते हैं, लोग क्या कर रहे थे टेस्ट ना। बच्चे के लिए प्ले थेरेपी की क्या उपयोगिता है?
Curve, slack, deform, pelvic एवं पिजन चेस्ट आदि लक्षणों में आदि लक्षण बच्चे में किस बीमारी को प्रदर्शित करते हैं? निम्न में से कौन सी संक्रामक बीमारी के लक्षण हैं? पैरोटिड ग्रंथि में दर्द एवं सूजन, बुखार, कान में सिर दर्द, ये सब किस बीमारी के सिम्टम्स हैं? किस उम्र पर बच्चा दांतों को ब्रश करने लग जाता है? निम्न में से मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला इम्यूनोग्लोबुलिन कौन सा होता है? निम्न में से कौन सा टीका गर्भवती माँ में लगाया जाता है? एक बच्चे का मलाशय द्वारा तापमान लेने पर थर्मामीटर को कितने अंदर तक इंसर्ट करना चाहिए? किस उम्र पे बच्चा सिलेबल्स जैसे कि मामा, नाना आदि का उच्चारण शुरू कर देता है? एक नवजात शिशु की स्थिति पता करने की का सर्वाधिक उपयुक्त तरीका कौन सा है? रिसोसिएशन में प्रयोग किए जाने वाले टी ए बी सी का मतलब क्या होता है? पेंटावैलेंट की थर्ड डोज कब लगाई जाती है? बच्चों में तापमान मापने का सबसे उपयुक्त मार्ग कौन सा होता है? एक प्रीटर्म बेबी में हाइपोथर्मिया होने की संभावना अधिक रहती है, क्यों? एक नवजात शिशु में माउथ एवं नोज के सक्शन हेतु किस साइज का कैथेटर का काम में लेना चाहिए? एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन में निम्न में से कौन सा सिम्टम्स पाया जाता है? एक एक्यूट रेनल फेलियर वाले बच्चों की डाइट में क्या होना चाहिए? बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी कौन सी है? सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और वॉच करने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम और अपना और अपनों का ख्याल रखिए। इसी के साथ आप लोगों को जो भी टॉपिक नहीं समझ में आता, मैं एक बार फिर से बोलना चाहूँगी, आप लोग कमेंट में बता दिया करिए। ठीक है, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद और जय श्री राम।